सो स्वागतम guys welcome back to the channel. तो Spirit Sword Sovereign के लेटेस्ट एपिसोड में आपका स्वागत है। और गाइस आप सबको पता है against the sky supreme martial master और वंडरलैंड के एपिसोड को कंपनी ने कुछ टाइम के लिए होल्ड कर रखा है। तो तब तक इन सबके टॉपिक में नोवेल वीडियो वगैरह वगैरह मैं डालता रहूंगा, तो वहां पर भी अपना सपोर्ट देते रहना। तो एपिसोड के स्टार्टिंग में हम सिंग्यू को देखते हैं जो एंशिएंट स्टार रोड के वाइल्ड स्टार के बाहर होता है। तभी हम देखते हैं वहाँ पे एम्परर स्वांगमिंग और बायू तियानदी एम्परर आ जाते हैं। अब हम देखते हैं वहाँ पे एम्परर स्वांगमिंग कहने लगते हैं यहाँ पे कोई भी फिक्स नहीं है और कोई रास्ता नहीं कि जिसकी वजह से हम यहाँ पे एम्परर तियानी को हरा पाए। अब हम देखते हैं उसकी बातें सुन के दूसरी तरफ सिंग्यू भी कहने लगते हैं ये सब कुछ मुझे पता है और मैंने भी कुछ नहीं सोच रखा। दूसरी तरफ हम देखते हैं वहाँ पे बायू एम्परर कहने लगते हैं वैसे अभी भी होप है। अब हम देखते हैं वहाँ पे सिंग्यू सोचते हुए कहने लगता है एम्परर तियानी का सबसे बड़ा दुश्मन मैं नहीं, ये तो हेवन एंड अर्थ का क्लैमिटीज है, मतलब कि डिजास्टर ट्राइबुलेशन। अगर मैंने इसका अच्छी तरीके से प्रॉपर यूज किया तो अभी भी चांस है। अब हम देखते हैं वहाँ पे सिंग्यो की बातें सुन के दूसरी तरफ बायू तियानदी एम्परर और एम्परर स्वांगमिंग अपने किसी ट्रेजर को सिंग्यो को देखते हैं। अब यहाँ से सीन शिफ्ट होकर दूसरी तरफ हम देखते हैं जहाँ पे एम्परर तियानी बैठा होता है, तभी उसके ऊपर कोई अटैक कर देता है, बट एम्परर तियानी पूरी तरीके से उसको डिस्ट्रॉय कर देते हैं और वो कहने लगता है ओ तो तुम लोग आ गए। अब हम देखते हैं वहाँ पे वो तीन कप टी को रखता है जिसके आगे सिंग्यो एम्परर स्वांगमिंग और वहाँ पे एम्परर बायू तियानदी भी आ जाते हैं और वो तीनों वहाँ पे बैठ जाते हैं। अब हम देखते हैं वो तीनों वहाँ पे ड्रिंक करने लगते हैं जहाँ पे सिंग्यो कहने लगता है बहुत अच्छा टी है। तभी हम देखते हैं वहाँ पे एम्परर तियानी कहने लगता है वैसे तुम्हारा स्वभाव इन तीन दिनों में बहुत ज्यादा बदल गया और मुझे नहीं लगा था तुम आओगे। अब उसकी बातें सुन के वहाँ पे सिंग्यो कहने लगता है वैसे भी हमारा मिलना तो डेस्टिनी है जो कि हमारे प्रीवियस लाइफ से बहुत ही अच्छी तरीके से जुड़ा हुआ है, और वैसे भी अगर तुमने आज यहाँ पे अर्थ एंड हेवन के ट्राइबुलेशन को पूरी तरीके से पास कर लिया तो उसके बाद में तुम एक ऊंचाई पे पहुंच जाओगे जहाँ पे पहुंचना बहुत ज्यादा मुश्किल होता है और तुम बहुत ज्यादा इनविंसिबल हो जाओगे। अब उसकी बातें सुन के वहाँ पे सिंग्यू कहने लगता है तुम्हें क्या लगता है इतना आसान है अर्थ एंड हेवन के ट्राइबुलेशन को पास कर पाना बहुत ज्यादा मुश्किल होता है। अब हम देखते हैं उसके बातें सुन के वहाँ पे सिंग्यू कहने लगता है अगर तुम्हें कॉन्फिडेंट नहीं है कि तुम कर पाओ तो फिर मुझे ट्राई करने दो, क्यों ना मैं करूँ इसको। अब हम देखते हैं उसकी बातें सुन के वहाँ पे एम्परर तियानी कहने लगता है तुम्हें क्या लगता है मैं यहाँ पे डरता हूँ अर्थ एंड हेवन के ट्राइबुलेशन से। अब हम देखते हैं वहाँ पे उसकी बातें सुन के दूसरी तरफ एम्परर स्वांगमिंग कहने लगते हैं वैसे भी फिनिक्स क्लैन, ड्रैगन क्लैन और यूनिकॉर्न क्लैन के दरमियान हजारों सालों से दुश्मनी होती आ रही है, अगर तुम इस ट्राइबुलेशन पे मर गए तो सब कुछ यहीं पे खत्म हो जाएगा। दूसरी तरफ हम देखते हैं वहाँ पे सिंग्यो कहने लगते हैं वैसे अगर एम्परर तियानी मुझे तो तुम्हें thank you कहना चाहिए, अगर तुम नहीं होते तो मैं आज इतनी अच्छी तरीके से ग्रोथ नहीं कर पाता। अब उसकी बातें सुन के दूसरी तरफ वहाँ पे हम देखते हैं एम्परर तियानी कहने लगते हैं वैसे तुम और मैं बहुत ज्यादा सिमिलर है, मैं पता है जब यहाँ पे तुमने वानजियाओ पेविलियन पे इतने सारे लोगों को मारा था जो कि बहुत ज़्यादा पावरफुल थे और वानजी और पवेलियन के पवेलियन मास्टर को भी तुमने मार दिया था। अब उसकी बातें सुन के दूसरी तरफ़ वहाँ पे सिंघु कहने लगता है, वो मुझे मारना चाहता था, इसलिए मैंने उन सबको मार दिया। अब हम देखते उसकी बातें सुन के वहाँ पे एम्पर तियानी कहने लगता है, तुम भी तो ऐसे मारते हो दूसरों को। अब उसकी बातें सुन के वहाँ पे सिंघु कहने लगता है, तुम में और मुझमें बहुत ज़्यादा डिफरेंस है, क्योंकि यहाँ पे एम्पर स्वांगमिंग ने कहा था कि तुम बहुत ज़्यादा स्मार्ट और बहुत ज़्यादा फार साइटेड हो और तुम्हारी वजह से बहुत सारे लोग मारे जाते हैं। अब हम देखते हैं वहाँ पे एम्पर तियानी कहने लगता है, वैसे भी ह्यूमन रेस को एक ऊंचाई में लाने के लिए कुछ लोगों का सेक्रीफाइस तो बनता है। अब हम देखते हैं उसकी बातें सुन के दूसरी तरफ़ वहाँ पे सिंघु कहने लगते हैं, तुम्हारे आने से पहले ह्यूमन रेस अच्छी तरीके से तरक्की कर रहा था, बट तुम्हारी वजह से सब कुछ बिगड़ गया, क्योंकि जब से तुमने यहाँ पे तियान्यू क्लैन को पूरी तरीके से डिस्ट्रॉय कर दिया, जिसके बाद में डेमोन्स पूरी तरीके से यूनिफाई हो गए और वो लोगों ने बहुत ज़्यादा बार ह्यूमन रेस के ऊपर अटैक किया है, जिसकी वजह से ह्यूमन रेस के बहुत ज़्यादा लोग मारे गए।
जिसकी
अब उसकी बातें सुन के दूसरी तरफ़ एम्परर तियानी कहने लगते तुम चिंता मत करो, जब तक मैं हूँ ह्यूमन रेस को कुछ नहीं हो सकता और वो ऐसे नहीं मर सकते। अब उसकी बातें सुन के दूसरी तरफ़ सिंघु कहने लगते तो फिर फ्यूनिक्स क्लैन का क्या, वो भी तुम्हारी वजह से एक्सटिंक्ट मतलब कि पूरी तरीके से खत्म हो गया और पूरी तरीके से डिस्ट्रॉय हो गया। अब उसकी बातें सुन के वहाँ पे एम्परर तियानी कहने लगते हैं, वैसे उस वक्त में मैं ज़्यादा पावरफुल नहीं था, जिसकी वजह से मैं उसे नहीं बचा पाया। अब उसकी बातें सुन के दूसरी तरफ़ वहाँ पे सिंघु कहने लगते हैं, सब कुछ तुम्हारी वजह से, तुम यहाँ पे अपने से वीक और कमज़ोर लोगों को मारते थे, इतना ही नहीं तुमने तो बहुत ज़्यादा लोगों को डिस्ट्रॉय भी कर दिया, जिसकी वजह से आज यहाँ पे फिनिक्स क्लैन पूरी तरीके से एक्सटिंक्ट हो गया। अब उसकी बातें सुन के दूसरी तरफ़ एम्परर तियानी कहने लगते हैं, वैसे भी मैंने यहाँ पे जो भी किया फ्यूनिक्स क्लैन के लिए किया, क्योंकि फ्यूनिक्स क्लैन और ह्यूमन रेस एक दूसरे के साथ में कंबाइन हो गए, जो भी उनमें से बच्चा पैदा होता था के पास फ्यूनिक्स क्लैन का ब्लड लाइन होता था, जो यहाँ पे हमारे लिए अच्छा था और ये हमारे लिए अच्छा भी है। अब उसकी बातें सुन के वहाँ पे सिंघु कहने लगता है, तुम्हारे रूल के अंडर में इस दुनिया का सबसे पहला क्लैन फ्यूनिक्स क्लैन पूरी तरीके से डिस्ट्रॉय हो गया, इसलिए तुम ह्यूमन रेस के नए लीडर बनने के लायक नहीं हो।
इस
अब हम देखते हैं वहाँ पे सिंघु खड़ा हो गया था, जिसको देख के वहाँ पे एम्परर तियानी कहने लगता है, वैसे भी यहाँ पे अर्थ एंड हेवन का ट्राइबुलेशन आने वाला है और तुम्हारे पास में ज़्यादा वक्त नहीं। तभी हम देखते हैं वहाँ पे एम्परर स्वांगमिंग कहने लगते हैं, तो वक्त ही बताएगा आखिरकार कौन ज़िंदा रहेगा। हम देखते हैं वहाँ पे वायु तियानी एम्परर कहने लगते हैं, मैं भी तो देखू लॉ ऑफ़ स्पेस की पावर किसके पास पे ज़्यादा है। कहते हम देखते हैं उसने वहाँ पे तियानी के ऊपर अटैक कर दिया था, बट तियानी उसे पीछे धकेल देता है, जिसको वहाँ पे सिंघु और एम्परर स्वांगमिंग रोक देते हैं। अब हम देखते हैं वहाँ पे सिंघु कहने लगता है, अगर हम तीनों मिल गए यहाँ पे तुम्हें मुश्किल होगा हम तीनों से फाइट करने में, जिसके रिप्लाई में तियानी कहने लगते हैं, मत भूलो तुम्हारे पास में जो कुछ भी है यह सब कुछ मैंने तुम्हें दिया है और मैं जब चाहूँ इन्हें वापस भी ले सकता हूँ। उसकी बातें सुन के सिंघु कहने लगता है, अगर तुम्हारे अंदर हिम्मत है तो तुम लेके दिखाओ। अब हम देखते हैं वहाँ पे सिंगो की बातें सुन के दूसरी तरफ़ एम्परर तियानी कहने लगते हैं, तुम कहते थे ना वैसे यहाँ पे मैं ल्यूसियान को क्यों प्यार करता था तुमसे ज़्यादा? तो क्यों ना मैं तुम्हें बता ही दूँ। अब उसकी बातें सुन के वहाँ पे सिंगो कहने लगता है, फ़र्क नहीं पड़ता, बस मैं इतना चाहता हूँ जिसके साथ भी रहे खुश रहे। अब हम देखते हैं उसकी बातें सुन के वहाँ पे तियानी कहने लगता है ह्यूमंस का माउथ बहुत ही ज़्यादा चलता है। इतना कहते हुए हम देखते हैं वहाँ पे वो गुस्से में अपने फ्यूनिक्स ब्लड लाइन की पावर को दिखाने लगता है, निकालने लगता है। दूसरी तरफ़ सिंघु कहने लगते हैं, वैसे भी किसी को प्यार करना, ज़बरदस्ती उनके साथ में रहना नहीं, हमेशा उनको सपोर्ट करना और उनके साथ में रहना है। उसकी बातें सुन के तियानी कहने लगते हैं, सच में ये ह्यूमन जो क्रिएचर है ना, वो बहुत ही ज़्यादा बोलते हैं। इतना कहते हुए हम देखते हैं गुस्से में वो वहाँ पे फ्यूनिक्स फायर मतलब कि फ्यूनिक्स ब्लड लाइन के फ्यूनिक्स को बाहर निकाल लेता है, जिसको देख के वहाँ पे सिंघु भी रेडी हो गया था। अब हम देखते हैं वहाँ पे उसका फ्यूनिक्स और उन दोनों के ऊपर अटैक कर देता है, जिसको वहाँ पे सिंघु अपने सोर्ड से पूरी तरीके से डिस्ट्रॉय कर देता है। तभी हम देखते हैं वहाँ पे धुआँ धुआँ होता है और वहाँ पे एम्परर तियानी आ जाता है। अब हम देखते हैं वहाँ पे तियानी कहने लगता है, मैं उसको हज़ारों सालों से जानता हूँ और तुम्हें क्या लगता है, मैं उसे अच्छी तरीके से समझ नहीं पाया। अब उसकी बातें सुन के सिंघु कहने लगते तो फिर आखिरकार ल्यूसियान ने तुम्हें छोड़ क्यों दिया? उसी तरफ़ हम देखते हैं वहाँ पे एम्परर तियानी फिर से अटैक करते हैं, जिसको वहाँ पे वायु तियानी एम्परर पूरी तरीके से ब्लॉक कर लेते हैं। अब हम देखते हैं वहाँ पे एम्परर तियानी कहने लगता है, वो फिर ठीक है, मैं तुम्हें बता ही देता हूँ। तब हमारे फ्यूनिक्स क्लैन में लोगों की ज़रूरत थी, जिसकी वजह से हमने ह्यूमन ह्यूमन रेस के कुछ लोगों को अपने फ्यूनिक्स क्लैन में पूरी तरीके से एडमिट कर दिया, जिसकी वजह से हमारी ताकत बढ़ जाए। उनमें से एक लड़का था। ना तुम्हें खुद देखो, इतना कहते हुए हम देखते हैं वहाँ पे एम्परर तियानी अपने पावर से सिंग्यू के उस पोर्टल के अंदर ले जाने लगता है, जिसको देख के स्वांगमिंग कहने लगता है, अच्छी तरीके से रहना ये ट्रैप हो सकता है। बट हम देखते हैं वहाँ पे सिंग्यू कहने लगते हैं, तुम लोग चिंता मत करो, मैं ठीक हूँ, मैं भी तो देखो आखिरकार हुआ क्या है। अब हम देखते हैं वहाँ पे सिंग्यू उसके अंदर चला जाता है, जहाँ पे वो अलग से दुनिया में पहुँच चुका था, जो कि यहाँ पे फ्यूनिक्स क्लैन होता है। अब हम देखते हैं वहाँ पे सिंग्यू इधर उधर देख रहा था, जहाँ पे उसे बहुत ज़्यादा ह्यूमंस दिखने लगते हैं। तभी आसमान में फ्यूनिक्स फायर और आइस फायर के दो फ्यूनिक्स आसमान में घूमने लगते हैं, जिसको वहाँ पे सिंग्यू देखता है। तो गाइस इसी के साथ ही एपिसोड खत्म होता है। और गाइस आखिरकार ये दोनों फ्यूनिक्स फायर्स कौन कौन है, इनका मैंने novel I think already explain कर रखा है सेकंड चैनल पे, तो जाके उसको देख लेना Explainer PB टू पे। Thank you watching, bye bye, see you.